Hello everyone, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और यहां पर हम पढ़ रहे हैं class 12th की accountancy, जिसमें मैं आपको change in profit sharing ratio among the existing partners के एक्सरसाइज के solutions करा रही हूं। ये solutions ts grewal की न्यू एडिशन 2024 के हैं। यदि आपने इसके पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो मेरी प्लेलिस्ट में चले जाना, वहाँ पर क्लियरली सभी चीज़ें दी हुई हैं, इससे पहले के चैप्टर्स भी दिए हुए हैं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बिना सब्सक्राइब किए प्लीज़ वीडियोस को नहीं देखिएगा। आपका सब्सक्राइब करना मुझे मोटिवेट करता है कि मैं इसी तरह से वीडियोस बना कर लेके आऊँ, तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से। आज यहाँ पर इस वीडियो में मैं सिर्फ दो क्वेश्चन बताऊंगी, 26 एंड 27। थोड़े से लेंदी क्वेश्चंस हैं और कल के पार्ट में, पार्ट 9 में ये चैप्टर एंड हो जाएगा क्योंकि सिर्फ 29 क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर में। तो आज पार्ट 8 में देखते हैं 26 एंड 27। तो देखिए स्क्रीन पर ध्यान से स्क्रीन की तरफ देखते रहना, मैं एक्सप्लेन करती जा रही हूँ। पहले क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखो बच्चों, जितने भी अभी तक हमने एडजस्टमेंट पढ़े हैं, ठीक है ना, हमने जितने भी एडजस्टमेंट पढ़े हैं सभी एडजस्टमेंट का यूज़ करना है यहाँ पर। साथ ही साथ बैलेंस शीट को भी प्रिपेयर करना है। तो क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ लेते हैं, फिर solutions को देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखो, 26 क्वेश्चन क्या कह रहा है, A B C were partner in a firm. जो ए बी और सी हैं ये पार्टनर हैं फर्म में। अब इनका जो profit sharing ratio है वो क्या है, three is to two is to one. क्या है बच्चों इनका profit sharing ratio, three is to two is to one है, ठीक है। चलिए three is to two is to one है। अब यहाँ पर इनकी यहाँ पर बैलेंस शीट दी है जिसमें सभी चीज़ें दी हुई हैं, जनरल रिजर्व भी दिया हुआ है और साथ ही साथ यहाँ पर सारी एसेट्स दी हैं, यहाँ पर सारी लाइबिलिटीज़ दी हैं और कैपिटल दी हुई है, ठीक है। आप क्या बोल रहे हैं आगे, फर्स्ट अप्रैल 2015 को एबीसी ने डिसाइड किया कि अब जो उनका profit sharing ratio है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, वो इक्वली, ये लिखा है ना, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब यहाँ पर फर्म की जो गुडविल की जो है, फर्म की गुडविल वो 1,50,000 बताई गई है। लैंड भी रिवैल्यूएट हो गई, 80,000 हो गई। पहले कितनी थी लैंड हमारी, 50,000 थी, उसकी वैल्यू इंक्रीज होके वो 80,000 हो गई, ठीक है ना। ये पुरानी वैल्यू लिखी है बैलेंस शीट में, ये नई वैल्यू लिखी है। साथ ही साथ जो बिल्डिंग है उसका डेप्रिसिएशन हो गया 6%, तो अभी बिल्डिंग है 50,000, 6% डेप्रिसिएशन होना मतलब उसकी वैल्यू कम हो गई, ठीक है। Creditor 6,000 were not likely to claim and hence should be written off. अब जो क्रेडिटर्स थे 50,000 थे, 50,000 के, उन्हों उसमें से 6,000 के जो क्रेडिटर्स थे उन्होंने पैसा नहीं मांगा, तो उसे क्या किया गया, पार्टनर्स ने खुशी मना के अपने पास रख लिया, ठीक है।
अब यहाँ पर हमें क्या क्या बनाना है, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है और बैलेंस शीट बनानी है। सबसे पहले सबसे पहले जब दो तरह के शेयर दिए होते हैं, ओल्ड शेयर और न्यू शेयर, तो आपको सीधे क्या करना रहता है, वर्किंग नोट में चले जाना रहता है। और सबसे पहले क्या करना होता है, जो शेयर हैं सेक्रीफाइसिंग एंड गेनिंग रेशो, उनको सबसे पहले सॉल्व कर लेना होता है। तो देखो बच्चों, पुराना शेयर यहाँ पर दिया हुआ है, कितना पुराना शेयर दिया है, three is to two is to one का ओल्ड शेयर है और new share one is to one is to one का है। तो बस पुराने में से नए शेयर को जब हम माइनस करेंगे तो ए देखेंगे प्लस में आ रहा है, इसने सेक्रीफाइस किया है, बी नील मतलब ना तो उसने गेन किया है ना सेक्रीफाइस किया है, और जो सी है उसने गेन किया है। अब इसको निकालना तो आपको अच्छे से आ गया हुआ क्योंकि हम लास्ट के क्वेश्चंस कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये निकालने के बाद हमें क्या करना है, आपको सीधे चले जाना है कहाँ पर, ऊपर की ओर रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने के लिए, ठीक है। क्यों बनाएंगे हम रिवैल्यूएशन अकाउंट, क्योंकि यहाँ पर जो एसेट्स है और लाइबिलिटीज़ हैं उनकी वैल्यू में कमी और बढ़ोतरी हुई है, इसलिए हम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। अब जो लैंड थी, लैंड की कितनी वैल्यू थी, यहाँ पर मैंने आपको बताया था लैंड की वैल्यू थी फिफ्टी थाउजेंड, दिख रहा है ना क्लियरली, लैंड की वैल्यू थी फिफ्टी थाउजेंड और यहाँ पर हो गई एटी थाउजेंड, मतलब क्या हो गया, बढ़ गई थर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर थर्टी थाउजेंड और साथ ही साथ जो क्रेडिटर्स थे जिनने छः हज़ार रुपये नहीं मांगे, उन दोनों को मिलाकर रिवैल्यूएशन अकाउंट में मैं यहाँ पर लिख दूंगी थर्टी थाउजेंड एंड सिक्स थाउजेंड। जो बिल्डिंग थी उसमें डेप्रिसिएशन हो गया, हमने यहाँ पर देखा बिल्डिंग में कितना डेप्रिसिएशन हो गया, सिक्स परसेंट डेप्रिसिएशन हो गया। तो बिल्डिंग की वैल्यू कितनी थी, फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड का सिक्स परसेंट मतलब थ्री थाउजेंड, यहाँ पर थ्री थाउजेंड लिख दिया। अब हमने ये देखा कि रिवैल्यूएशन पे प्रॉफिट आ गया है, प्रॉफिट आ गया है तो तीनों पार्टनर्स उनका जो पुराना profit sharing ratio है five is to three is to one में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, रिवैल्यूएशन अकाउंट का प्रॉफिट निकाल लेंगे। अब यहाँ पर बनाना है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट, ध्यान से समझना, पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट स्क्रीन पर ही देखना आप लोग, मैं बार बार उस पर निशान नहीं लगा रही हूँ क्योंकि फिर वो बार बार हटाना पड़ता है, आप समझते जाइए। बैलेंस कितना दिया हुआ है, one lakh fifty thousand and twenty five thousand. देखो ये क्वेश्चन में बैलेंस दिया हुआ है one lakh fifty thousand and twenty five thousand. इसी बैलेंस को मैंने कहाँ पर लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया। और यहाँ पर क्या लिखा मैंने, यहाँ पर मैंने लिखा प्रॉफिट। देखो ये प्रॉफिट आया है, ये प्रॉफिट आया है sixteen five hundred, eleven thousand, eleven thousand and five hundred five, five thousand five hundred, sorry, ये मैंने प्रॉफिट लिख दिया। आप साथ ही साथ जो भी जनरल रिजर्व है, यदि किसी तरह का कुछ भी नहीं दिया है तो यहाँ पर देखो ये जनरल रिजर्व दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है, थर्टी थाउजेंड का जनरल रिजर्व दिया हुआ है। इस थर्टी थाउजेंड के जनरल रिजर्व को हम क्या करेंगे, तीनों पार्टनर्स में पुराने profit sharing ratio में बांट देंगे। तो थर्टी थाउजेंड को five is to three is to one है, ठीक है, कितना रेशो है, five is to three is to one. एक बार देख लेती हूँ, सॉरी बच्चों, यहाँ पर जो profit sharing ratio है वो three is to two is to one है, पहले शायद मैंने गलत बोल दिया था। तो profit sharing ratio जो क्वेश्चन में दिया है वो three is to two is to one दिया हुआ है। देखो ये दिया है ना three is to two is to one. इसमें हम जनरल रिजर्व को क्या करेंगे बच्चों, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे पंद्रह हज़ार, दस हज़ार और पाँच हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमने गुडविल है, ठीक है ना, गुडविल की वैल्यू कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, देखो goodwill of the firm is valued one lakh fifty thousand. अब हम इसका क्या करेंगे, कंपनसेशन वाली वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखो मैंने एक वर्किंग नोट लिखा है, ये वर्किंग कैपिटल लिखा गया है, इसको वर्किंग नोट समझिएगा, वर्किंग नोट लिखा है, ठीक है, वर्किंग नोट। अब यहाँ पर गुडविल ए और ये सी है, ठीक है, बी नहीं है, ये सी है। बी को तो कुछ मिला ही नहीं, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का वन बाय सिक्स सेक्रीफाइसिंग है, कौन है ए और सी कौन है, गेनिंग है। तो ए को क्या कर देंगे हम, क्रेडिट कर देंगे और सी को क्या कर देंगे हम, डेबिट कर देंगे। तो देखो बच्चों हमने यहाँ पर जनरल एंट्री भी की है, C's capital account to A's capital account twenty five thousand, twenty five thousand यही आया ना, देखो यहाँ पर twenty five thousand, twenty five thousand आया। इसकी हमने जनरल एंट्री करी है, जनरल एंट्री पूछी नहीं है इसलिए हमने क्या करा बच्चों, उसको वर्किंग नोट में कर दिया, ठीक है ना। यदि पूछते तो हम ऊपर ही कर देते। अब यहाँ पर हम वापस आ जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो सी है उसने ए को कंपनसेट किया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो ए के पास पैसा आ गया, तो यहाँ पर हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लिख देंगे ए के अकाउंट में, और सी के अकाउंट से पैसा चला गया इसलिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यहाँ पर लिख देंगे। अब हम यहाँ पर इन दोनों का बैलेंस निकालेंगे, तो इन सबको प्लस करने के बाद हम देखेंगे कि जो बैलेंस आया है one lakh fifty six thousand five hundred, seventy one thousand and ten thousand five hundred आया है। बस अब ये जो बैलेंस है इससे हम बैलेंस शीट बना देंगे। तो देखो बैलेंस शीट जब हम बनाएंगे तो ध्यान रखिएगा ये जो बैलेंस आया है, ठीक है ना, one lakh fifty six thousand five hundred, seventy one thousand and ten thousand five hundred, इसको हम कैपिटल के रूप में लिखेंगे, ना कि जो ऊपर पुरानी बैलेंस शीट में दिया है उसको लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बना दिया है तो उसे लिखेंगे। उसके बाद जो क्रेडिटर्स क्वेश्चन में दिए हैं फिफ्टी थाउजेंड और जो सिक्स थाउजेंड के मांगने नहीं आए उसको माइनस करके अमाउंट लिखेंगे, बिल्स पेबल वैसा का वैसा ही लिख देंगे। लैंड है, लैंड की वैल्यू इंक्रीज हो गई एटी थाउजेंड लिखेंगे। बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन हो गया माइनस करके फोर्टी सेवन थाउजेंड लिखेंगे और बाकी वैसा का वैसा ही अमाउंट लिखेंगे। जब दोनों साइड का टोटल करेंगे तो प्लस आ जाए, इक्वल आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, लेकिन आपको थोड़ा सा सारी चीज़ें इसमें मिक्स हैं तो आपको थोड़ा सा ट्रिकी लग सकता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, ठीक है। ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर 27 को, स्क्रीन पर आप बस देखते रहिए, मैं एक्सप्लेन करते जाती हूँ। कोई भी यदि आपको डाउट होता है या कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना मुझसे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 27 देखो, बैलेंस शीट दी हुई है एक्स और वाई की, यहाँ पर दो ही पार्टनर है, फाइव इस टू थ्री उनकी बैलेंस शीट का रेशो है। तो अब क्या है, बैलेंस शीट का नहीं, उनका profit sharing ratio है। अब यहाँ पर पूरी बैलेंस शीट में सभी चीज़ें दी हुई हैं। अब हम एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं पहले।
ध्यान से देखना एडजस्टमेंट। इन्होंने जो profit sharing ratio पहले फाइव इस टू कितना था, थ्री था, अब उन्होंने बोला कि वो थ्री इस टू फाइव में शेयर करेंगे। यहाँ पर देखो गुडविल की जो वैल्यू है वो टू ईयर परचेज के हिसाब से average profit method of last three year उस हिसाब से निकालना है। तो देखिए गुडविल का हमने चैप्टर पढ़ ही चुके हैं, तो यहाँ पर हमको पता ही है कि जो ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू इन तीनों का जो है प्लस करके डिवाइडेड बाय थ्री कर देंगे और जो भी आएगा वो टू ईयर परचेज के हिसाब से निकाल लेंगे, तो वो गुडविल की वैल्यू आ जाएगी। अब गुडविल की वैल्यू निकालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर कंपनसेशन देना होगा जो भी गेनिंग पार्टनर है उसे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को। मशीनरी और स्टॉक भी रिवैल्यूएट हुए हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड और एट थाउजेंड। तो मशीन की वैल्यू क्या थी, मशीन की वैल्यू है थर्टी एट थाउजेंड जो बढ़कर फोर्टी फाइव थाउजेंड हो गई, और स्टॉक की कितनी थी, सेवन थाउजेंड थी जो बढ़कर एट थाउजेंड हो गई। क्लियर? आप क्लेम है वर्कमैन कंपनसेशन का, कितना क्लेम है यहाँ पर, रिजर्व है टेन थाउजेंड का और क्लेम है सिक्स थाउजेंड का, मतलब क्या है अभी भी टेन थाउजेंड रुपीज़ बचेंगे। ठीक है, अब हमें क्या करना है, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना है और बैलेंस शीट बनानी है। समझ में आ रही है ना बात? चलो अब सबसे पहले तो क्या करूंगी मैं, जो मशीनरी और स्टॉक की वैल्यू बढ़ गई है, हमने अभी देखा सात हज़ार और एक हज़ार, तो यहाँ पर एक्स और वाई दोनों का रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट आ गया एट थाउजेंड, जिसे पुराना profit sharing ratio है फाइव इस टू थ्री, ठीक है ना, यही है ना पुराना profit sharing ratio क्या है फाइव इस टू थ्री है, उसमें हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। मैं थोड़ा सा रेशो भूल जाती हूँ इसलिए बुक ही उठा ली मैंने, ठीक है, उसमें हम डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, सीधे हम चले जाएंगे इसके बाद नीचे हमारा न्यू रेशो और ओल्ड रेशो निकालने के लिए, ठीक है, ओल्ड रेशो दिया है, न्यू रेशो दिया है, इसके बाद हम निकाल लेंगे कौन सेक्रीफाइसिंग है, एक्स है सेक्रीफाइसिंग एंड वाई है गेनिंग, ठीक है, क्लियर हो गया ना। यहाँ पर ये माइनस आएगा, लगा लेना माइनस टू बाय एट, ठीक है, तो ये है गेनिंग पार्टनर। अब क्या करेंगे, हम गुडविल निकाल लेंगे। तीन सालों का दिया हुआ है प्रॉफिट डिवाइडेड बाय थ्री, सिक्स थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड हमारी गुडविल की वैल्यू आ गई। और गुडविल को आप एडजस्ट कर लीजिए two by eight, two by eight, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है ना, ये देखो निकला है ना two by eight, two by eight sacrificing and gaining share, तो बस हम इसको एडजस्ट कर लेंगे। अब हम आ जाएंगे वापस हमारा कहाँ पर आ जाएंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पे आ जाएंगे। तो देखो बच्चों, सबसे पहले तो जो बैलेंस है fifty two thousand and fifty four thousand, कहाँ पर दिया है fifty two thousand and fifty four thousand, ध्यान से देखो ये दिया हुआ है ना एक्स का और वाई का फिफ्टी टू थाउजेंड, फिफ्टी फोर थाउजेंड, इस बैलेंस को लिख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे बच्चों, थोड़ा सा बार बार ऊपर नीचे इसलिए करना पड़ता है क्योंकि क्वेश्चन देखना भी ज़रूरी है। जनरल रिजर्व है, क्वेश्चन में अलग से ही दिया हुआ है, यदि आपके पास क्वेश्चन नहीं है तो कोई बात नहीं। जनरल रिजर्व देखो दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है जनरल रिजर्व यहाँ पर फोर एट डबल जीरो। अब फोर एट डबल जीरो है, उसको हम किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, उसको हम फाइव इस टू थ्री के रेशो में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो वही किया हुआ है, जनरल रिजर्व को फाइव इस टू थ्री के रेशो में डिस्ट्रीब्यूट किया। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व नीचे दिया हुआ है, कितना कंपनसेशन का क्लेम हुआ सिक्स थाउजेंड और बुक में अंदर बैलेंस शीट में कितना दिया हुआ है टेन थाउजेंड, माइनस करा फोर थाउजेंड आ गया, उसको भी हम पुराने रेशो में फाइव इस टू थ्री के रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। अब यहाँ पर रिवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट था ये आया था ना फाइव थाउजेंड और थ्री थाउजेंड, इसको भी लिख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, जो गुडविल का एडजस्टमेंट करते हैं, जो गेनिंग पार्टनर होता है उसके पास के से क्या होता है, पैसा चला जाता है। अब यहाँ पर देखो वाई कैपिटल मतलब गुडविल का एडजस्टमेंट करेंगे। अब कौन था जो हमारा वाई था, वो गेनिंग पार्टनर था, वाई किसको दे देगा, एक्स को दे देगा, तो एक्स के पास कितने आ जाएंगे तीन हज़ार रुपये जो हमने अभी नीचे एडजस्टमेंट किया था, तो तीन हज़ार वाई के एक्स के पास आ गए और वाई के पास से कम हो गए, तो वाई के पास से कम हो गए, ये तीन हज़ार रख देंगे। अब आप बोलेंगे मैडम ये गुडविल कहाँ से लिखी है आपने, ये लिखी हुई है ना, ये गुडविल का अमाउंट कहाँ से लिखा है, तो देखो बच्चों बैलेंस शीट में ध्यान से देखो, क्वेश्चन में ये ऊपर गुडविल दी हुई है, ये पुरानी गुडविल है एट थाउजेंड की, जिसे मुझे एडजस्ट करना होगा और जो पुराना profit sharing ratio है फाइव इस टू थ्री उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर देना होगा पार्टनर्स को। तो बस वही ये आठ हज़ार की हमने जो गुडविल है उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया है। उसके बाद प्लस करके आप बैलेंस निकाल लीजिए, सिक्सटी थाउजेंड और फिफ्टी फोर थाउजेंड आया। अब बैलेंस शीट बनाएंगे, बैलेंस शीट में क्या करेंगे हम, यहाँ पर ये जो आया है सिक्सटी थाउजेंड और फिफ्टी फोर थाउजेंड हमेशा वही लिखते हैं, उसे लिखेंगे। क्रेडिटर्स है फाइव थाउजेंड के, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है वन थाउजेंड का, इसमें किसी तरह का कोई चेंज नहीं है, ठीक है ना। लेकिन वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है, ठीक है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है वो टेन थाउजेंड का था, उसमें से क्या हुआ क्लेम, यहाँ पर बच्चों ध्यान रखिएगा वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम को लिखते हैं, ठीक है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व क्लेम, तो ये सिक्स थाउजेंड यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद मशीनरी है, इंक्रीमेंट जो हुआ है उसे लिख देंगे, फर्नीचर, डेटर्स, स्टॉक और बैंक, इनको लिख देंगे। यहाँ पर क्या होता है बच्चों, जो एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट था, ठीक है ना, शायद वो मुझसे स्किप हो गया, हाँ ये रहा एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट था, ये पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में मुझसे स्किप हो गया, तो ये भी एक खर्चा है, तो जो पुराने पार्टनर्स पुराने रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे, ठीक है ना, इसको भूलना नहीं है, इसको ज़रूर करना है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैं एक एक को लिखूंगी, एक एक को करूंगी, उससे क्या होगा ना, बहुत वीडियो लेंदी हो जाएगा। यहाँ पर प्रॉपर सब लिखा हुआ है, बस एक्सप्लेन मैं कर रही हूँ, कोई डाउट हो तो पूछ लेना। इसके मैं पीडीएफ भी बहुत ही जल्दी अवेलेबल कराऊंगी, आप आराम से पीडीएफ के थ्रू भी पढ़ सकते हैं। चलिए अब अगले दो क्वेश्चंस अगले वीडियो में।